हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम CLASS 11th के POLITICAL SCIENCE का चैप्टर नंबर 2 यानी Savidhan me adhikar को MOST IMPORTANT MCQs करने वाले हैं दोस्तों, जो TERM 1 EXAM को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज का सबसे पहला प्रश्न करते हैं दोस्तों, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो भारतीय संविधान के भाग 3 को दोस्तों संविधान जो है मैग्ना कार्टा कहा जाता है और यही जो भाग 3 है और भाग 3 में भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए समता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 बिल्कुल सही है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 से 24 बिल्कुल सही दोस्तों। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 29 से 30। तो दोस्तों जो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है वो अनुच्छेद 29 30 में नहीं है। धर्म की स्वतंत्रता का जो अधिकार है वह है 25 से 28 में दोस्तों, 25 से 28 में धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। तो यानी सी का जो सही उत्तर नहीं है, यानी ये सुमिलित नहीं है। संपत्ति का अधिकार की बात करें दोस्तों, संपत्ति के अधिकार भारतीय संविधान का अनुच्छेद 31 में दिया गया था। हालांकि अब जो संपत्ति का अधिकार इसे समाप्त कर दिया गया, अब संपत्ति का जो अधिकार है वो मौलिक अधिकार ना होकर अब विधिक अधिकार रह गया है। तो जो सही जो उसका जो सही विकल्प जो सुमिलित नहीं वो सी, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार 29 से 30 नहीं है। इसे किस अधिकार के नाम से जानते हैं दोस्तों? ठीक है, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार जो है 29 से 30 में दिया गया है और जो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है वो अनुच्छेद 25 से 28 में दिया गया है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर 3, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ए संपत्ति के अधिकार को 44वें संविधान संशोधन के बाद हटाया गया। बी संपत्ति का अधिकार अब मात्र एक नैतिक अधिकार रह गया है। सी इस समय केवल 6 मूल अधिकार हैं। डी भारत में मूल अधिकारों को अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो इसमें से कौन सा कथन गलत है? तो जो कथन गलत है दोस्तों वह है कथन बी, यानी संपत्ति का अधिकार अब मात्र एक नैतिक अधिकार रह गया, ये कथन गलत है क्योंकि संपत्ति का अधिकार दोस्तों मात्र एक नैतिक नहीं बल्कि दोस्तों अब ये एक विधिक यानी कानूनी अधिकार रह गया है। ठीक है, 44वें संविधान संशोधन 1978 के तहत अनुच्छेद 300 का 300 का के तहत जो है अब संपत्ति का अधिकार एक विधि अधिकार रह गया दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार संविधान के अनुच्छेद 19 में नहीं है? तो संविधान के अनुच्छेद 19 में कौन सा अधिकार नहीं है? ए वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संघ बनाने का अधिकार, कोई भी वृत्ति व्यापार या कारोबार करने का अधिकार और उपाधियों का अंत। तो दोस्तों कौन सा जो अधिकार है जो संविधान के अनुच्छेद 19 में नहीं है वो है डी, उपाधियों का अंत जो दोस्तों दिया गया अनुच्छेद 18 में, बाकी तीनों जो है वो अनुच्छेद 19 में। अनुच्छेद 19 में कुल छः प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ वीडियो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए दोस्तों। और इस वीडियो को एंड तक देखिए और मैं गारंटी देता हूँ इस चैप्टर के बाद, इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बाद आपको अधिकार से संबंधित कोई भी प्रश्न परीक्षा में नहीं छूटने वाला दोस्तों आपका, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच, अनुच्छेद 18 के अंतर्गत निम्न में से कौन सी उपाधि एक भारतीय द्वारा धारित नहीं की जा सकती? तो भारतीय द्वारा जो उपाधि धारित नहीं की जाती अनुच्छेद 18 के तहत वो है दोस्तों, देखते हैं कौन कौन सा, दीवान बहादुर, पद्मश्री, पद्म भूषण और भारत रत्न। तो अनुच्छेद 18 के तहत निम्न से कौन सी उपाधि एक भारतीय द्वारा धारित नहीं की जाती? हालांकि दोस्तों अनुच्छेद जो 18 है वो उपाधियों के अंत की बात करता है, ठीक है। तो अनुच्छेद 18 के अंतर्गत जो है दोस्तों दीवान बहादुर की उपाधि धारित नहीं की जा सकती। पद्मश्री, पद्म भूषण और भारत रत्न ये उपाधियां और सैनिक जो उपाधि है और शिक्षित उपाधि है ये धारित की जा सकती है, बट दीवान बहादुर की उपाधि धारित नहीं की जा सकती है। चलिए प्रश्न नंबर सिक्स, निम्न में से कौन सा कार्य अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत छुआछूत माना जाता है? तो धार्मिक दार्शनिक आधार पर छुआछूत को सही ठहराना, किसी व्यक्ति को समान बिक्री सेवाएं देने को रोकना, किसी व्यक्ति को सार्वजनिक स्थल पर प्रवेश को रोकना, ये सभी उपयुक्त कथन इसका सही है दोस्तों। यानी अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद सत्रह संबंधित है दोस्तों अस्पृश्यता के अंत से। प्रश्न नंबर सात, शिक्षा का अधिकार किस उम्र के बच्चों के लिए बनाया गया है? तो शिक्षा का जो अधिकार है दोस्तों बनाया गया छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए। और भारतीय संविधान में जो शिक्षा का अधिकार दोस्तों अगले क्वेश्चन में मैंने बताया हुआ है, तो यहाँ पर देखते हैं अनुच्छेद इक्कीस क्लोज एक तहत भारतीय संविधान में शिक्षा का जो अधिकार वह मौलिक अधिकार बन चुका है और छः से चौदह वर्ष तक के जो बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है। प्रश्न नंबर आठ, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? अनुच्छेद इक्कीस का का संबंध शिक्षा के अधिकार से है, ये सही है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम को 2008 में संसद ने पास किया, गलत है दोस्तों ये। इनमें से छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी जाती है, बिल्कुल ठीक है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम छियासीवें संविधान संशोधन को पास करके बनाया गया, ये भी बिल्कुल सत्य है। तो दोस्तों जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम संसद द्वारा 2009 में पारित किया गया, कब किया गया? 2009 में पास किया गया और इसे अप्रैल, जी हाँ ध्यान रखना, अप्रैल 2010 से लागू किया गया था, ठीक है। राइट टू एजुकेशन ही आरटीआई, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान स्वतः समाप्त नहीं होते? तो दोस्तों अनुच्छेद उन्नीस बीस समाप्त हो जाता है, अनुच्छेद उनतीस से तीस भी समाप्त हो जाता है, अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस भी समाप्त हो जाता है, बट अनुच्छेद बीस और इक्कीस ये समाप्त नहीं होते दोस्तों, ठीक है। तो अनुच्छेद बीस और इक्कीस को छोड़कर, ठीक है, भारतीय संविधान के जो सभी मौलिक अधिकार जो है वो स्वतः समाप्त हो जाते हैं जब राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है। और भारतीय संविधान राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की जाती है दोस्तों? अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत अगर बाहरी आक्रमण होता है और सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से जब आक्रमण होता है तो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है।
चलिए प्रश्न नंबर दस, अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है दोस्तों? ए, धर्म की बुद्धि के लिए प्रयास की स्वतंत्रता, बी, किसी धर्म को प्रचारित करने हेतु कर, कर छूट, सी, बलात् श्रम एवं अवैध मानव व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध, डी, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। तो अनुच्छेद जो 25 है दोस्तों वो संबंधित है धर्म की, यानी किसी धर्म को प्रचारित करने हेतु कर से छूट और धर्म की बुद्धि के लिए प्रयास की स्वतंत्रता। ठीक है, इसका जो सही विकल्प है बी, इसका सही उत्तर है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन अगला है, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो मूल अधिकार को सबसे पहले लागू करने वाला देश कौन सा? वह है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए। यहाँ पर पहली बार मूल अधिकारों को सर्वप्रथम लागू किया गया था, तो बी इसका सही विकल्प है। अगला प्रश्न है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है। तो भारतीय संविधान में दोस्तों जो मौलिक अधिकार दिए गए वो अनुच्छेद 12 से 35 तक में दिए गए हैं और संविधान के भाग तीन में, ठीक है, अनुच्छेद 12 से 35 भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। प्रश्न नंबर अगला है दोस्तों, मूल अधिकार मूल कहलाते हैं क्यों? क्योंकि न्यायालय द्वारा वह परिवर्तनीय है। बी, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार घोषणा पत्र के अनुरूप है। सी, सरलता से संशोधनीय है। डी, मानव के प्राकृतिक और अप्र और अप्रतिदीय अधिकार हैं। तो मूल अधिकार मूल इसलिए कहलाते हैं क्योंकि दोस्तों न्यायालय द्वारा क्या है, परिवर्तनीय है। ए सही इसका उत्तर है। प्रश्न अगला है दोस्तों, भारतीय संविधान के भाग तीन में कुल कितने अनुच्छेदों में मूल अधिकारों को वर्णन किया गया है? तो भारतीय संविधान के जो भाग तीन में है दोस्तों वहाँ पर कुल अनुच्छेद की संख्या मूल अधिकारों को लेकर है अनुच्छेद चौबीस, यानी टोटल कितने आर्टिकल्स हैं मूल अधिकार संबंधित? तो टोटल ट्वेंटी फोर आर्टिकल दिए गए हैं मूल अधिकारों से संबंधित भाग तीन में बारह से पैंतीस तक में। अगला प्रश्न दोस्तों, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? तो भारतीय संविधान द्वारा दोस्तों भारतीय नागरिकों को अगर मूल संविधान की बात की जाए तो कुल छः, सॉरी मूल अगर संविधान की बात करें दोस्तों मूल संविधान केवल सात थे। टोटल कितने अधिकार थे मूल संविधान में? सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए, पर वर्तमान में कितने हैं अब? ठीक है, तो वर्तमान में मूल अधिकारों की संख्या दोस्तों छः रह गई है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, वर्तमान भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो वर्तमान भारतीय नागरिकों को कुल छः मौलिक अधिकार प्रदान किए गए, जो संपत्ति का अधिकार दोस्तों आर्टिकल थर्टी वन इसे समाप्त करके अब विधिक अधिकार बना दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार ए मूल संविधान का हिस्सा था, चौथे संशोधन द्वारा जोड़े गए थे, संसद द्वारा उन्नीस सौ बावन में जोड़े गए थे, बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़े गए थे। तो दोस्तों भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार जो थे वो मूल संविधान का हिस्सा थे, यानी ए इसका सही विकल्प है। दोस्तों इसी बात पर तो एक लाइक तो बनता है, यदि वीडियो अच्छी लग रही है दोस्तों प्लीज़ इसे लाइक कर दें और प्लीज़ इस वीडियो के एंड तक देखना बिल्कुल भी मत भूलिए दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? ए नीति निर्देशक सिद्धांत, बी प्रस्तावना, सी मूल कर्तव्य, डी मूल अधिकार। तो भारतीय संविधान में न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय है दोस्तों वह है मूल अधिकार। जी हाँ, मूल अधिकार जो है न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय है। और इसे आप कह सकते हैं दोस्तों कि जो हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय है वो मूल अधिकारों का संरक्षक है। क्या होता है सर्वोच्च न्यायालय? मूल अधिकारों का संरक्षक हमारी न्यायपालिका। और आर्टिकल 32 के तहत संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत प्रदान करती है सर्वोच्च न्यायालय, और आर्टिकल 226 के तहत जो है उच्च न्यायालय। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन है दोस्तों अगला है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए गए। तो भारतीय संविधान में दोस्तों जो नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? तो भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व लिए गए दोस्तों आयरलैंड के संविधान से लिए गए। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख भारतीय संविधान के दोस्तों जो है भाग चार में किया गया। जी हाँ, भारतीय संविधान के भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो भारतीय संविधान के जो जो अनुच्छेद है दोस्तों है छत्तीस से इक्यावन में जो है छत्तीस से इक्यावन में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, संघ या संगठन बनाना किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? तो संघ या संगठन बनाना किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? तो संघ या संगठन बनाना जो है वो स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार यानी स्वतंत्रता का अधिकार है। चलिए अगला प्रश्न, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है अनुच्छेद आर्टिकल बत्तीस में दिया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो भारतीय संविधान की अगर हम बात करें तो ये एक भारतीय संविधान की मूल आत्मा आप कह सकते हैं इसे, क्योंकि ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसके तहत जो है न्यायालय हमारे अधिकारों की रक्षा करता है। और यदि भारतीय संविधान में किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो अनुच्छेद बत्तीस का प्रयोग करके उच्चतम न्यायालय में जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में मौलिक अधिकारों की रक्षा कौन करता है? तो भारतीय मौलिक अधिकार रक्षा दोस्तों कौन करता है? वह है सर्वोच्च न्यायालय। अगला प्रश्न, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? तो मौलिक अधिकारों में दोस्तों संशोधन करने में सक्षम वह है संसद। संसद अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का प्रयोग करके मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है। और ये अधिकार दोस्तों कब दिया गया संसद को, किस वाद के बाद? तो ये अधिकार संसद को मिला दोस्तों केशवानंद भारती वाद के बाद, केशवानंद भारती वाद के बाद। याद रखना दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? ए समानता का अधिकार, बी संवैधानिक उपचारों का अधिकार, सी स्वतंत्रता का अधिकार, डी संपत्ति का अधिकार। तो दोस्तों डी संपत्ति का अधिकार एक मूल अधिकार नहीं, क्योंकि संपत्ति का अधिकार जो है अब एक विधि का अधिकार बन चुका है। अगला प्रश्न दोस्तों, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में किस संशोधन द्वारा भारत के संविधान में मौलिक अधिकार जोड़ा गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में मूल यानी मौलिक अधिकार को जोड़ा गया था।
चलिए अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व है। तो मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व ए उच्चतम न्यायालय, बी उच्च न्यायालय, यानी उपयुक्त दोनों पर, यानी ए और बी दोनों पर मौलिक अधिकार लागू करने का दायित्व है। उच्चतम न्यायालय जो है दोस्तों अनुच्छेद 32 के तहत और जो उच्च न्यायालय है दोस्तों अनुच्छेद 226 के तहत जो है मौलिक अधिकारों को लागू करती है। अगला प्रश्न, भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न पर विचार कीजिए। ए, यह राज्य कृत्य के विरुद्ध एक गारंटी है। बी, यह संविधान के भाग 3 में सूचित है। सी, यह सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं। डी, यह संयुक्त राज्य अमेरिका में अधिकारों के बिल की भांति नहीं है। तो भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में जो कथन सही है वो क्या है दोस्तों? केवल ए तथा 2 सही है, क्योंकि यह राज्य के कृत्य के विरुद्ध गारंटी है, बिल्कुल है, और यह संविधान के भाग 3 में सूचित है, जबकि यह सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुनिश्चित नहीं करता है। ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करने के बाद कौन करता है? ठीक है, ये आपको मुझे क्वेश्चन में कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। अगला प्रश्न है नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस द्वितीय पीढ़ी का मानवाधिकार समझा जाता है? तो समता का अधिकार जो है दोस्तों, डी समता का अधिकार जो है द्वितीय पीढ़ी का मानवाधिकार समझा जाता है इसे। प्रश्न है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार 5 अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है। तो जो समानता का अधिकार जो है अनुच्छेद 14 से 18 दोस्तों, सी इसका सही विकल्प है। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समानता के अधिकार से संबंधित है? तो अनुच्छेद 15 जो है दोस्तों विधि के समक्ष समानता से संबंधित है और विधि के समान संरक्षण जो है अनुच्छेद 14। अगला, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निम्नलिखित में से किन किन प्रकार के सिद्धांत अंतर्निहित है? तो राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत है उसमें आर्थिक सिद्धांत भी है, सामाजिक भी है, प्रशासनिक भी है, उपरोक्त सभी, यानी डी इसका सही विकल्प है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधा अनुसार देय उत्तर दिनांकित चेक का है? H Kunzru, A K Iyer, A V Kamath, K T Shah. तो ये दोस्तों आपको मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि निम्नलिखित में से किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधा के अनुसार देय उत्तर दिनांकित चेक कहा है। इसका उत्तर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि आपका उत्तर सही है या गलत है। ये आपको एक प्रकार दोस्तों जांचने में योग्य और सफलता बनाएगा। अगला है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया है? तो किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया है? ठीक है, तो राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व है दोस्तों वह किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया गया? तो ए बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, बी तिरालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतहत्तर, सी चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर और डी पैंतालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी। तो जो, जो सही विकल्प है वह दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर।
प्रश्न नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है? तो दोस्तों नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो वाद योग्य नहीं, यानी नीति निर्देशक सिद्धांतों को प्रदान करने का वादा नहीं किया गया। यदि राज्य के पास इतनी संपत्ति है तो उसके आधार पर नीति निर्देशक सिद्धांतों को जन कल्याण के रूप में राज्यों को ना, नागरिकों को प्रदान कर सकती है, जबकि जो मौलिक अधिकार हैं वो क्या है, वाद योग्य हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के विषय में कौन सा कथन सही? वे एक दूसरे के पूरक हैं, वे परस्पर विरोधी हैं, उन दोनों में कोई अंतर नहीं है, वे दोनों वाद योग्य हैं। तो दोस्तों वे एक दूसरे के पूरक हैं, ये कथन इसका सही है। अगला है, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक क्या है दोस्तों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का अंग है, यानी डी इसका सही विकल्प है। चलिए अगला प्रश्न क्या है दोस्तों, नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? तो नीति निर्देशक तत्व जो है दोस्तों किससे संबंधित है? वो संबंधित है राज्य से, जबकि मौलिक अधिकार किससे संबंधित है? वो है नागरिकों से। ठीक है, यह भी आपको याद रखना है। राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य से संबंधित है, जबकि मौलिक अधिकार नागरिकों से संबंधित है। अगला प्रश्न, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का जो प्रावधान है संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो वह है दोस्तों अनुच्छेद थर्टी नाइन क्लोज ए, इसका सही विकल्प है। अगला है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्व में नहीं जोड़ा गया? शोषण से युवाओं तथा बच्चों की सुरक्षा, समान न्याय तथा निःशुल्क कानूनी सलाह, सभी नागरिकों के लिए समान आचार संहिता और उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी। तो डी जोड़ा नहीं गया था। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? तो मूल कर्तव्य शामिल किया गया दोस्तों पूर्व सोवियत संघ यानी रूस के संविधान से अगर बात करें तो। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति ने नागरिकों में मूल कर्तव्य को उन्नीस सौ छिहत्तर में सम्मिलित करने की अनुशंसा की थी? तो मूल कर्तव्य को भारतीय संविधान में जो है शामिल किया गया था स्वर्ण सिंह समिति के माध्यम से। डी इसका सही उत्तर है दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को अंतर स्थापित किया गया? तो 1976 में मूल कर्तव्यों को संविधान में अंतर स्थापित किया गया, यानी मूल कर्तव्य जो है वो भारतीय संविधान के अगर हम बात करें तो मूल संविधान के हिस्सा नहीं थे। नेक्स्ट, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। ए तो मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित कब किया गया दोस्तों? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जो है मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए हैं? तो मूल संविधान की अगर हम बात करें तो दस थे, वर्तमान में अगर बात करें तो ग्यारह थे। तो मूल संविधान जो मूल अगर बात करें जो पहली बार जब मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया तो उसमें दस कर्तव्य थे, बाद में एक कर्तव्य को और जोड़ दिया, यानी अब वर्तमान में कितने हैं? ग्यारह है, पहले कितने? दस थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान किस भाग मूल कर्तव्यों के अध्याय को जोड़ा गया? तो संविधान के भाग चार का में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है, भाग चार का में।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क्लोज ए में जो है मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो करों की अदायगी जो है एक मौलिक कर्तव्य नहीं, बाकी राज्य का आज्ञा पालन, कानून का आज्ञा पालन, समाज का आज्ञा पालन सभी मौलिक कर्तव्य हैं, जबकि करों की अदायगी मौलिक कर्तव्य नहीं है। हालांकि इसे जोड़ा तो गया था स्वर्ण सिंह समिति द्वारा, परंतु इसे संविधान में शामिल नहीं किया गया बाद में। मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व है ए उच्चतम न्यायालय पर, उच्च न्यायालय पर, उपयुक्त दोनों पर। तो मौलिक अधिकारों को लागू करने का जो दायित्व है वह है दोनों पर, ठीक है। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक है वह है न्यायपालिका। भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। यह राज्य कृति के विरुद्ध एक गारंटी है, सही है। यह संविधान के भाग तीन में सूचित है, बिल्कुल ठीक है। यह सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं, गलत है, ठीक है। तो इसका जो सही विकल्प है केवल एक और दो सही है दोस्तों, ठीक है। इसका तो हमने पहले जिक्र कर लिया था। तो भारतीय संविधान में छुआछूत उन्मूलन का संबंध है किस अनुच्छेद से? अनुच्छेद सत्रह छुआछूत से, अठारह उपाधियों का से है, ठीक है। ये आपको लेकर चलना है। चौदह समानता का अधिकार जो है और पंद्रह विधि के समझ जो है समानता की बात करता है ये। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो मौलिक अधिकार कौन सा नहीं है? ए बोलने का अधिकार, सी बी व्यवसाय का अधिकार, सी हड़ताल पर जाने का अधिकार, डी धर्म का अधिकार। तो मौलिक अधिकार कौन सा है? वो है जो नहीं है दोस्तों वह है हड़ताल पर जाने का अधिकार, ये मौलिक अधिकार नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा की है? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार दोस्तों बी इसका सही विकल्प है। प्रश्न है अगला, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत परिवर्तित किए जा सकते हैं? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत जो अधिकार परिवर्तित किए जा सकते हैं वो है दोस्तों मौलिक अधिकार। चलिए अगला प्रश्न है, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका, ठीक है, केवल निरुद्ध व्यक्ति द्वारा ही दाखिल की जा सकती है। बी केवल हितबद्ध व्यक्ति द्वारा ही दाखिल की जा सकती है। सी किसी भी निजी व्यक्ति द्वारा दाखिल की जा सकती है। डी निरुद्ध व्यक्ति या हितबद्ध व्यक्ति दोनों द्वारा लिखित दा, दाखिल की जा सकती है। तो इसका सही विकल्प है डी सही विकल्प है इसका। अगला, निम्नलिखित में से किस याचिका यानी रिट का शाब्दिक अर्थ हम आदेश देते हैं? तो परमादेश का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं दोस्तों, यानी जो भारतीय उच्च न्यायालय है वो आर्टिकल 226 के तहत पांच प्रकार की रिट जारी करती है और उन्हीं पांच प्रकार के रिट में दोस्तों परमादेश भी है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं।
संपत्ति के मौलिक अधिकारों को कब समाप्त किया गया? तो संपत्ति के मौलिक अधिकारों को समाप्त किया उन्नीस सौ अठहत्तर में संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, और इसे इकतीस यानी जो मौलिक अधिकार थे उसे हटाकर संविधान के भाग का बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ का के तहत जो है अब विधिक अधिकार बना दिया गया है। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ का के तहत रखा गया है। अगला प्रश्न है, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया? वो है केशवानंद भारतीवाद, जबकि गोलकनाथ वाद में यह मामला समाप्त कर दिया गया था, लेकिन बाद में केशवानंद भारतीवाद में दोबारा से अधिकार संसद को दे दिया। संसद अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का प्रयोग करके जो है क्या कर सकती है, मौलिक अधिकारों में बदलाव कर सकती है, कि बट मूल अधिकारों को छोड़कर। तो दोस्तों ये हैं हमारे अब तक के MOST IMPORTANT MCQ। ठीक है दोस्तों, तो इसमें से अधिकतर प्रश्न जो है आपको परीक्षा जो प्रश्न पत्र उसमें देखने को दोस्तों मिल जाएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि हर बच्चे तक जो है वीडियो पहुंच सके और इस वीडियो का लाभ बच्चों को मिल सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आपसे अलविदा लेते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।